तो ये है मेरे पास Redmi का Note 10 Pro, आपके पास मे बी Pro Max होगा। दोनों डिवाइस सेम है, बस कैमरा का फ़र्क है। और इसका भी रिसेंटली एक अपडेट आया था 13.0.9, जिसमें कुछ फीचर्स ऐड किए गए थे। लेकिन वहाँ पे जो फर्स्ट वीडियो मैंने आपको दिया, जिसमें हमें थोड़ा बहुत ये पता चला कि इसका बैटरी है ना, वो थोड़ा सा आपका जो कम बैकअप देने वाला है, साथ ही साथ चार्जिंग स्पीड भी इंक्रीज हो गया है। और वही चीज़ आज यहाँ पे हम टेस्ट करने वाले हैं, क्योंकि जब भी कोई अपडेट आता है मैं तीन वीडियो देता हूँ, पहला फीचर्स का, दूसरा बैटरी का पूरा डिटेल और तीसरा लॉन्ग टाइम के यूजेज के बाद कि क्या कुछ देखने को मिला है। तो आज ये दूसरे वीडियो की बारी है, यानी आज हम यहाँ पे देखेंगे कि जीरो से हंड्रेड परसेंट चार्ज करने में कितना टाइम लगता है और पिछले वाले अपडेट से भी कंपेयर करेंगे, साथ साथ स्क्रीन ऑन टाइमिंग पिछले वाले अपडेट से भी कंपेयर करने वाले हैं। और यहाँ पे मेरा फ़ोन फुल्ली कंप्लीटली हो चुका है डेड, यानी हंड्रेड से जीरो परसेंट तक मैंने यूज कर लिया है। तो सब कुछ आपको डिटेल में पता चलेगा, इसलिए लास्ट तक जरूर वॉच करना। और आप चाहते हो कि हर डिवाइस से रिलेटेड जो मेरे पास है उसके ऊपर ऐसा ही वीडियो मिले तो आप प्लीज़ लाइक करना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना। और अगर आपको Custom ROM यूज करना पसंद है ना, तो मेरे सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, जहाँ पर मैं Custom ROM से रिलेटेड वीडियो है जो लेके आता रहता हूँ। जैसे कि मेरे पास मी इलेवन एक्स है और यहाँ पे मैं ऑक्सीजन ओएस का एक लेटेस्ट अपडेट वर्जन है जो डाल रखा हूँ, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। चलिए सेटअप को पूरा करते हैं और वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे सेटअप मैंने कर लिया और यह है इन द बॉक्स आने वाला चार्जर, जिसका यूज हम करने वाले हैं इसे चार्ज करने के लिए। तो फिलहाल मैं इसे बोर्ड में कनेक्ट कर देता हूँ और बस यहाँ पे इन करना है और स्टॉप वॉच को शुरू करना है और हमारा चार्जिंग है जो शुरू हो जाएगा। ठीक है, जो कि हमारा देखते हैं कि यहाँ पे वन परसेंट से लेता है या जीरो परसेंट से लेता है। और जैसे ये पाँच या दस परसेंट जाएगा, हम अपने फ़ोन को ऑन करेंगे और ऑन कंडीशन में ही चार्ज करेंगे, क्योंकि अक्सर लोग इसी तरीके से अपने फ़ोन को घर पर चार्ज करते हैं। तो सेम वही मेथड यहाँ पे हम फॉलो करने वाले हैं। तो वन परसेंट यहाँ पे शो हो गया और आपको रेड अभी दिखाई दे रहा होगा। तो थोड़ा सा वेट करते हैं इसके थोड़ा और चार्ज होने का। तो यहाँ पे नौ मिनट कंप्लीट हो चुका है और बैटरी परसेंटेज हमारा आ चुका है थर्टीन परसेंट। तो अब फिलहाल इसे हम कर लेते हैं ऑन और ऑन करके चार्ज करेंगे। तो हमारा फ़ोन यहाँ पे ऑन हो चुका है, आप देख सकते हो थर्टीन पॉइंट जीरो पॉइंट नाइन, जिसका मैंने वीडियो आपको वन डे पहले दिया है। I hope कि आपने देख लिया होगा, नहीं देखा है तो देख लो, क्योंकि काफ़ी इंटरेस्टिंग चेंज किया गया है इस छोटे से अपडेट के अंदर, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। तो चलिए वेट करते हैं और धीरे धीरे देखते हैं कि चार्जिंग किस तरीके से होता है और कंप्लीट होने में ये कितना है जो टाइम लगाता है। तो यहाँ पे भाई 20 मिनट कंप्लीट हो गया है फ़ोन को चार्जिंग पे डाले हुए। और अगर बैटरी परसेंटेज की बात करें अब यहाँ पे, तो हमें यहाँ पे देखने को मिलता है थर्टी परसेंट ओनली ऑन बैटरी, यानी भाई यहाँ पे 10 मिनट कह सकते हैं आगे चल रहा है या दस परसेंट आगे चल रहा है, जो आप समझो। ठीक है, तो यहाँ पे थर्टी परसेंट हो गया है। देखते हैं फुल चार्ज में कितना टाइम लगाता है। तो यहाँ पे 45 मिनट कंप्लीट हो चुका है और बैटरी परसेंटेज की अगर हम बात करते हैं कितना है, तो आप यहाँ पे देखोगे बैटरी परसेंटेज अब 75 पहुँच चुका है। तो बस कंप्लीट होने ही वाला है। तो देखते हैं फाइनल रिजल्ट कितना हमें देखने को मिलता है। तो भाई हमारा फ़ोन फुल्ली चार्ज हो चुका है, जिसमें टोटल टाइम लगा है वन आवर्स इलेवन मिनट का, जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट लगा, काफ़ी ज़्यादा अच्छा टाइमिंग ये देखने को मिला।
क्योंकि इसके पहले के पहले के अगर अपडेट से हम कंपेयर करें तो काफ़ी हद तक इंप्रूवमेंट देखने को मिलता है। और ये मैंने फर्स्ट वाले वीडियो में भी बताया था कि जब फ़ोन हमारा भाई 90 और 50 के ऊपर जाता है, 50 नहीं 90 और 95 के ऊपर, तो चार्जिंग थोड़ी स्लो हो जाती है, इसलिए वहाँ पे Charging Test में लगा था कि स्लो चार्जिंग होगा, बट ऐसा नहीं है, यहाँ पे और फास्ट चार्जिंग हुआ है। तो यहाँ पे मैं आपको जो वीडियो दिखा रहा हूँ, जो कि मैंने यहाँ पे प्ले करके आपके सामने रखा है, ये है हमारा 13.0.5 का Charging Test वाला वीडियो, जहाँ पे आप देख सकते हो कि वन आवर फोर्टी टू मिनट का यहाँ पे टाइम लगा था। लेकिन इसके पहले का जो अपडेट है 13.0.7, अगर उसकी बात करें तो ये हटते ही आपको पिछला है जो दिखाई देगा। तो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाते हैं, किधर गया भाई, तो ये देख सकते हो पिछले वाले लास्ट चार्जिंग का जो टेस्टिंग है वो है यहाँ पे वन आवर्स थर्टी एट मिनट, जो कि जीरो से हंड्रेड परसेंट हुआ है। और इस बार की बात करें तो भाई यहाँ पे रियल में इंप्रूवमेंट आया है, यानी पिछले रिसेंटली जो दो तीन अपडेट हमें देखने को मिले हैं उससे काफ़ी बेटर यहाँ पे चार्जिंग स्पीड देखने को मिला, जो कि वन आवर्स इलेवन मिनट का। और बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि फाइव परसेंट या दस परसेंट या बीस परसेंट ही चार्जिंग शुरू करते हैं, या फिर कुछ लोग अपने फ़ोन को फुल चार्ज नहीं होने देते, नाइन्टी या एटी या एटी फाइव तक ही चार्ज करते हैं। तो वैसे में आपका फ़ोन विद इन वन आवर्स में चार्ज हो जाएगा। और आप कई सारे कंडीशन फॉलो करते हो, जैसे कि फ्लाइट मोड करना या स्विच ऑफ करके चार्ज करना, तो वो आपका है जो फोर्टी फाइव या फिफ्टी मिनट में ही चार्ज हो जाएगा, जो कि ये टाइमिंग काफ़ी अच्छा है और पहले से काफ़ी इंप्रूव यहाँ पे हो चुका है। लेकिन वहीं पर अगर स्क्रीन ऑन टाइमिंग की बात करें कि यहाँ पे स्क्रीन ऑन टाइमिंग हमें कितना कैसा देखने को मिलता है पिछले वाले से कंपेयर वो भी करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे इस बार का है जो स्क्रीन ऑन टाइमिंग मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या देखने को मिला है मुझे। और मैं हर बार एक ही टाइप का टेस्टिंग इसलिए करता हूँ ताकि मैं बता सकूँ और पता कर सकूँ कि पिछला अपडेट कैसा था और अगला अपडेट कैसा था। मैं ये हर एक चीज़ बार बार इसलिए रिपीट करता हूँ क्योंकि हर बार कुछ नए यूजर्स रहते हैं जिनको पता नहीं होता है, और जो मेरे ओल्ड व्यूअर हैं उनको तो भाई पता ही है कि मैं किस तरीके से बैटरी चार्जिंग का टेस्ट देता हूँ। तो यहाँ पे मेरी हर बार की टेस्टिंग एक ही जैसी होती है ताकि हर बार का आइडिया लग जाए। लेकिन आप कहोगे भाई ये तो बहुत कम है, तो भाई हर किसी का यूजेज अलग अलग होता है, तो हर किसी को स्क्रीन ऑन टाइमिंग अलग अलग मिलेगा। तो जरूरी नहीं है कि मैं यहाँ पे फोर आवर्स फिफ्टी वन मिनट दिखा दूँ तो आपको भी सेम इतना ही मिले, ये आपके लिए ज़्यादा भी हो सकता है या फिर थोड़ा सा आसपास भी है जो हो सकता है। तो ये मेरी अपनी टेस्टिंग है जिसके हिसाब से मैं आइडिया लगाता हूँ कि ज़्यादा है या फिर कम है। तो इस बार का जो हमें स्क्रीन ऑन टाइमिंग मिला है वो है फोर आवर्स फिफ्टी वन मिनट, यानी कह सकते हैं हम फाइव आवर्स का स्क्रीन ऑन टाइमिंग मिला है, वो भी हैवी यूजेज पे मेरे टेस्टिंग के हिसाब से। अब बात करते हैं पिछले टाइम हमें कितना मिला था। तो ये है हमारा पिछले टाइम का स्क्रीन ऑन टाइमिंग, जो कि आपको यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा होगा, बट यहाँ पे एक्चुअली जो टाइमिंग है ना वो है हमारा सिक्स आवर्स ट्वेंटी फाइव मिनट का। और इस बार हमें जो टाइमिंग देखने को मिला है वो है ओनली ऑन यहाँ पे फोर आवर्स फिफ्टी वन यानी फाइव आवर्स का। तो यहाँ पे कह सकते हो कि भाई वन एंड हाफ आवर्स है जो कम टाइमिंग हमें देखने को मिला है स्क्रीन ऑन टाइमिंग का, इसलिए यहाँ पे आपको बैकअप थोड़ा सा वीक मिलने वाला है पिछले वाले अपडेट के कंपैरिजन में। वहीं पे चार्जिंग यहाँ पे इंप्रूव हुआ है, पहले से थोड़ा फास्ट हुआ है। और ऐसा बहुत सारे लोग मानते हैं और मैं भी पर्सनली मानता हूँ कि जब भी फ़ोन काफ़ी क्विक चार्ज होता है ना, उसकी बैटरी ड्रॉप थोड़ी बहुत ज़्यादा हमें देखने को मिलती है, और जितना स्लो चार्ज होता है उतना थोड़ा सा ज़्यादा यहाँ पे बैकअप देखने को मिलता है। इसमें ह्यूज डिफरेंट नहीं आता, बट हाँ हल्का फुल्का फ़र्क होता है। तो शायद इसी वजह से यहाँ पे इस बार हमें स्क्रीन ऑन टाइमिंग थोड़ा सा वीक देखने को मिला है पिछले वाले अपडेट के कंपैरिजन में। और ये जो one hour one and half hours का जो टाइमिंग है, गैपिंग है, ये बहुत सारे लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है जो कि ट्रैवलिंग वगैरह करते हैं, जो घर से बाहर रहते हैं उनके लिए भाई बैटरी बैकअप काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन जो ऑफिस वर्क में या फिर घर पे हैं उनके लिए कुछ खास मैटर नहीं करता, वो तो भाई घर पे जब चाहें जब चार्ज में लगा सकते हैं। तो आप बताना कि आपको भाई लॉन्गर बैटरी ज़्यादा पसंद है या फिर ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, ये कमेंट जरूर करना। अब बात करते हैं यहाँ पे बूट टाइमिंग का कि पहले से क्या इंप्रूव हुआ है या फिर डाउन हुआ है, तो इसलिए हम यहाँ पे स्विच ऑफ कर लेते हैं हमारे फ़ोन को। तो फ़ोन हमारा स्विच ऑफ हो चुका है, पावर बटन में प्रेस करूँगा और यहाँ पे स्टार्ट कर दूंगा, देखते हैं कितना टाइम ये लगाता है। तो लाइट अप हुआ और यहाँ पे हमने स्टार्ट कर दिया। तो यहाँ पे इसका जो बूट टाइमिंग लगा है वो है हमारा 26 सेकेंड। और इसके पहले के पहले अपडेट की बात करें जो कि 13.0.5 था, तो उसमें जो हमारा टाइम लगा था वो है 28 सेकेंड, जो कि ज़्यादा डिफरेंट नहीं है। लेकिन जो पिछला अपडेट है 13.0.7, अगर उसकी बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे भी सेम टू सेम देखने को मिला 25 26 सेकेंड, यानी बूट टाइमिंग में कोई भी यहाँ पे इंप्रूवमेंट या डाउन साइड हमें देखने को नहीं मिलता, पिछले अपडेट जैसा ही नजर आता है। अब बात करते हैं यहाँ पे स्टैंड बाय बैटरी ड्रॉप की। तो ये रहा हमारा स्टैंड बाय बैटरी ड्रॉप, जो कि आप देख सकते हो है 96, और जब मैं मॉर्निंग में चेक करता हूँ तो आ जाता है हमारा 91। यहाँ पे हमें 5% का बैटरी ड्रॉप देखने को मिला है, बट ये सिर्फ और सिर्फ एक ही दिन का यहाँ पे बैटरी चार्जिंग और ड्रेन टेस्ट का रिजल्ट है। तो जो फाइनल एंड फुल रिव्यू आएगा ना उसमें मैं कई बार है जो स्टैंड बाय में डाल के रख के देखने वाला हूँ कि सेम रिजल्ट रहता है या इंप्रूवमेंट आता है, क्योंकि यहाँ पे जिस तरीके से हमें डेढ़ घंटे का है जो स्क्रीन ऑन टाइमिंग कम मिला है उसके हिसाब से भाई जस्टिफाई करता है कि बैटरी ड्रॉप हो रहा है थोड़ा ज़्यादा, इसलिए तो स्क्रीन ऑन टाइमिंग कम मिला है, जबकि वहीं पर चार्जिंग टाइम इंप्रूव हुआ है। और आपने ये अपडेट कर लिया है ना, तो आप कमेंट करके बताओ कि भाई आपको किस तरीके से बैटरी बैकअप देखने को मिल रहा है, चार्जिंग टाइम देखने को मिल रहा है, और पिछले वाले के कंपेरिजन में क्या आपको इंप्रूवमेंट नजर आता है बैटरी के मामले में या फिर डाउन साइड देखने को मिलता है। क्योंकि ये जो अपडेट होता है ना कई सारे यूजर्स के लिए कई बार डिफरेंट डिफरेंट तरीके से जो काम करता है, तो आपका भी ओपिनियन मेरे लिए मैटर करेगा और फाइनल वीडियो का वेट जरूर करना, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.